नमस्कार श्वागत है आपका हेल्ट इंडिया में और मैं हूँ आपके साथ रिया आज हम जानने वाले ही कि डेंगो से किस तरहीके से बज़ सकते हैं आखिर क्या क्या साफथानिय बढ़ते क्योंकि अभी के समय में ज्यादा डेंगो परिशान करते हैं अभीत की समय में देखा जा रहा है कि डेंगू की मरीज ज्यादा मिल रही है क्योंकि अभी डेंगू की मच्छर ज्यादा पनपती हैं और लोगों को अपना शिकार बनाती है जिससे लोग इस मच्छरों की चपेट में आकर अस्पतालों में भरती भी हो रही है आपको बता दे कि डेंगो कभी कभी खतरनाग भी बन जाता है जिससे लोगों की मौत भी हो सकती है डेंगो वारस मच्छरों से होने वाली खतरनाग बिमारी है जिससे उचे देख भाल द्वारा बचा जा सकता है इस बीमारे से सुरक्षित रहनी का सबसे असान तरीका है कि आपके आसपास मचर पैदा ना हो आपको बता दे कि डेंगो के मचर सुबा के वक्ती ज़ाद साकरमक होते हैं दिन के उजाले में डेंगो के मचर लोगों को अपना शिकार बनाते हैं जिसकी वज़ा से लोग अभी ज्यादा चपेट में आ रहे हैं तो चली आपको बताती हैं कि किस तरीके से आप साफधानी बढ़ते ताकि आपको डेंगो का खत्रा कम हो सकता है अपने घर को साफ सुत्रा रखें जी हाँ, घर में किसी तरह की गंदगी ना रखें हर चीज को वो साफाई के साथ रखें घर में या उसके आसपास कहीं भी पानी को जमा ना होने दें आपको बता दें कि डेंगो के मच्छर गंदे पानी में नहीं बलकि जमा हुई साफ सुत्री पानी में उपनपते हैं इसलिए डेंगू के मच्छर से बशने के लिए कहीं भी घर के आसपास पानी जमा ना होने दे पीछे मच्छरो को मारने के लिए अपने घर के कोनी कोनी में स्प्रे का इस्तिमाल करे और मच्छर को मारे अपने गीले कचड़े को अलग रखे और सूखे कचड़े को अलग रखे आपको बता दे कि गीले कचड़े और सूखे कचड़े को एक साथ ना रखे वहां भी मच्छर पनपने के ज्यादा आसार है बारेस में ताजा पानी के जमा होने के कारण डिंगू मच्छर से इंफेक्ट होने की संभावना अधिक होती है इस बिंदु पर सुरक्षा के सभी उपायू का प्रियोग किया जाना चाहिए हमेशा पूरे कपड़े पहने जिसमें अपके त्वचा का कोई भी हिस्सा खुला हुआ ना हो मच्छर प्रतिरोधी क्रीम लगाए और इसे हर समय अपने साथ रखे घर के दर्वाजे और खिड़किया बंद रखे ज्यादा तर सुबह और शाम के दोरा एक दिन के उपियों के बाद अपने हाथ के तॉल्यों को बदल दे अपने गीले कपड़े और ज्यूते को सूखे कपड़े से दूर रखे इसके अलावा जितनी जल्दी हो सके गीले कपड़े को सुखाने की कोशिश करे या ना किवल आपके हमारे घरों से संबंधित है बलकि हमें आसपास की जगा और शहर दोनों को साफ सुतरी रखनी की जरूरत है आपको बता दे कि अगर गंदे गटर दिखे तो कुछ सामाधान ढूंडे या समस्या आपको बिमार कर सकती है और आपको भी डिंगू के चपेट में ले सकती है जिसकी वज़े से आप तो बिमार पढ़ेंगे साथ ही आपके आसपास के लोग भी डिंगू के चपेट में आ सक करें वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया है संबंदित अन्य जानकारी के लिए हेल्थ इंडिया यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें हेल्थ इंडिया के वीडियो की सबसे पहले नॉटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन प्रेस करें